राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने आज नई दिल्ली में एक समारोह में वर्ष 2019, 2020 और 2021 के लिए संगीत नाटक अकादमी फेलोशिप और पुरस्कार प्रदान किए। आठ प्रतिष्ठित हस्तियों को प्रस्तुति कलाओं के क्षेत्र में संगीत नाटक अकादमी फेलोशिप प्रदान की गई है। तो वहीं संगीत, नृत्य, रंगमंच, लोक कला और कठपुतली जैसी कलाओं से जुड़े 128 कलाकारों को संगीत नाटक अकादमी सम्मान प्रदान किया गया। इस बार के सम्मान में तीन संयुक्त पुरस्कार शामिल हैं। इस अवसर पर राष्ट्रपति ने कहा कि भारत की संगीत और कला भाषाओं तथा भौगोलिक सीमाओं से परे है, जिसकी दुनिया भर में प्रशंसा होती है। उन्होंने कहा कि भारतीयों के लिए ये गौरव की बात है कि देश में कलाओं की प्राचीन परंपरा है, क्योंकि विविधता में एकता भारत की विशिष्टता है।
पिछले सात दशकों से विभिन्न भारतीय कला विधाओं, संगीत, नृत्य, लोकनाट्य तथा रंगमंच को प्रोत्साहित कर रही है। एकेडमी ने युवा पीढ़ी को कलाओं से जोड़ने के प्रयास भी शुरू किए हैं। सभ्यता द्वारा हमारे भौतिक उपलब्धियाँ सामने आती है, लेकिन संस्कृति द्वारा हमारी अमूर्त विरासत की धाराएँ प्रवाहित होती है। संस्कृति द्वारा ही किसी देश की वास्तविक पहचान होती है। असम के बिहू नृत्य से लेकर केरल की कथकली तक, पूर्व में छऊ से लेकर पश्चिम में गरबा तक, नृत्य विधाओं में हमारी संस्कृति की इंद्रधनुषी छटा दिखाई देती है।
राष्ट्रपति ने देश में कलाओं को बढ़ावा देने की दिशा में संगीत नाटक अकादमी के प्रयासों की सराहना की। इस अवसर पर केंद्रीय पर्यटन और संस्कृति मंत्री किशन रेड्डी ने कहा कि सरकार कलाकारों के सम्मान के लिए प्रतिबद्ध है। संस्कृति राज्य मंत्री अर्जुन राम मेघवाल ने भी समारोह को संबोधित किया।